So hey people, welcome back to our own YouTube channel तो आप सभी के मन में एक सवाल तो जरूर से होगा कि आज ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ मलब मैं ये वीडियो मैं इस टाइप की वीडियो क्यों बना रहा हूँ तो यार सिंपल सा आंसर है खुद मेरा भी और आपका भी CBAC अपडेट वीडियो को देख देख के दिमाग खराब हो चुका है मलब कि अगर अपडेट आया तो वेल और फाइन अगर नहीं भी आया तो ये अपडेट चैनल दिन में तीन वीडियो बनाते है CBAC ने ये बोला, CBAC ने फिर दोपहर को ये बोला और रात में CBAC ने ये बोला जबकि वैसा कुछ रियालिटी में कुछ भी कुछ भी अपडेट या फिर कुछ भी नॉटिफिकेशन एक्जिस्टी नहीं करता ये लोग एक ही न्यूस को एक ही अपडेट को बार बार रिपीटिडली दिखाते है ताकि उनके पास व्यूस है और अगर CBAC ने सच में कुछ ट्वीट किया या फिर कुछ भी अपडेट निकाला तो क्या आप उसे डिस्टिंडिस कर पाओगे इसका आंसर है नहीं आप भी मेरी तरह उन वीडियो को इगनोर करोगे जबकि वो वीडियो आपके लिए important होने वाला है तो इस वीडियो का motive वही था कि मेरे को आपको actual चीज़ बताना है कि अगर अपडेट आए तो आया है और अगर नहीं आया है तो नहीं आया है simple सी बात और कल एक actual update आया है जिसके लिए मैं ये वीडियो बनाना जरूरी समझा तो कल वाले update में CBSE ने एक curriculum को launch किया था जिसमें simply ये था कि आपको DG Locker को ready रखना है क्योंकि उसी में result आने वाला है आप देखो result दो तरह से आते हैं एक website में और एक DG Locker में online store कर सकते हैं उसमें आपका आधार कार्ड होता है driving license हो सकता है pen card हो सकता है या फिर कोई भी document, mark sheet आपके उसमें store किये जाते हैं तो बस उस update में इतना ही था कि CBSE DG Locker के थूरू result देगा हाँ website के थूरू भी देगा और इसमें ये update चैनल वाले ने 10 वीडियो चापा या डीजी Locker को लेके इतना confusion क्यों है simply आपको एक app install करना है उसमें login करना है जो कि आपका आधार कार्ट से हो जाएगा उसमें 10 तरह की वीडियो बना कि student को mislead करना क्यों भाई और अगर गाईज आप भी ऐसे वीडियो देखते हो कि result आज आएगा या फिर result कल आने वाला result परसों आने वाला है तो यार प्लीज वो वीडियो को देखना बंद करो अगर reality की बात करें तो CBS ये उस दिन बताता है किसी भी time आज भी कल भी या फिर परसों भी कभी भी आके बोल सकते है कि result आज आएगा आप इंस्टॉल कर लेना है बस और रहा बाद result का तो वो किसी भी time आ सकता है आज भी आ सकता है कल भी आ सकता है परसों भी आ सकता है मलब सब चीज हो चुका है बस result को publish करना बागी है यार ये छोटा मोटा प्रोसेस थोड़ी है कि एक कास में टेस्ट हुआ टेस्ट में 40 बचे थे टीजर ने चेक किया और आपको दे दिया भाई बहुत सारी इशू होते सर्वर का इशू होता है और आज खल तो टेक्स्ट मेसेज के थुरू भी आपको result मिल सकता है फिर डीजी लॉकर हो गया बहुत तरह की चीजे को चेक करना पड़ता है कहीं आपको marks सही से चढ़ा की नहीं सर्वर कहीं crash न हो जाए तीन से चार बर evaluate होगा कि सही चढ़ा है marks की नहीं उसके बाद आपको result पब्लिश किया जाता है तो बस यही था आज की इस वीडियो में खेर आपका result अब किसी भी time किसी भी वक्त आ सकता है मदब आज भी आ सकता है कल भी आ सकता है उसके बाद भी आ सकता है मदब किसी भी time सब चीज हो चुक है बस publish होना बागी है और उतना ज्यादा attention भी मत लेना खेर एक result ही है एक paper ही है थोड़ा important तो जरूर था बट अब जो हो चुक है वो हो चुक है अब accept the present present में जीना सीखो ठीक है तो मिलते किसी अगली वीडियो में till then bye bye take care जैहिंग